نحب نطير ونطير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي.
वेलकम स्टूडेंट, हमारा जो आज नेक्स्ट चैप्टर है वो है जैव तकनीकी प्रौद्योगिकी सिद्धांत एवं प्रक्रम, है ना। तो ये 12th biology chapter इलेवेंथ है, है ना। इसका इस असाइनमेंट, इसका जो असाइनमेंट है अभी लगभग आने वाली वाली है ना। तो आनुवंशिक अभियांत्रिकी क्या है, जेनेटिक इंजीनियरिंग। तो सबसे पहले नॉर्मल जानकारी दे देता हूँ कि किसी भी कोई जीव है, उस जीव से जो गुण है उस गुण को किसी अन्यत्र ले जाने के लिए वाहक की आवश्यकता पड़ती है, है ना। उस वाहक के माध्यम से उस गुण को किसी दूसरे जगह स्थानांतरित कर दिया जाता है। एक्चुअली में यही आपका मेन पार्ट क्या है आनुवंशिक अभियांत्रिकी। लेकिन इसको थोड़ा सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ते हैं तो कैसे है कि विज्ञान की वह शाखा, विज्ञान की वह शाखा जिसमें डीएनए के अणु, डीएनए मतलब जीन से संबंधित, ठीक है। तो विज्ञान की वह शाखा जिसमें डीएनए के अणु अथवा जीन्स में निहित, उस जीन्स में निहित प्राकृतिक कमियों का उन्मूलन, उन्मूलन करके मतलब उसको जो कमी है उसको दूर करके, ठीक है। तो विज्ञान की वह शाखा जिसमें डीएनए अणु अथवा जीन्स में निहित प्राकृतिक कमियों का उन्मूलन तथा विशिष्ट जीन को, है ना, जो जो जीन है वो क्या है, कमीपूर्ण है, उस जीन, मान जाए ये व्यक्ति है, इस व्यक्ति में कोई कमी है, किसी गुण की क्या है, कमी है, तो इसमें गुण विकसित किया जा सकता है। किसके माध्यम से, आनुवंशिक अभियांत्रिकी के माध्यम से। किसी अन्यत्र कहीं से उसका गुण, है ना, वेक्टर के माध्यम से, किसी अन्य तकनीकों के माध्यम से इस व्यक्ति में पहुंचाया जा सकता है, अर्थात इस जीव में, व्यक्ति में नहीं कह सकते हैं, इसमें जीव में पहुंचाया जा सकता है, ताकि ये भी क्या होगा, आ, कुछ गुणयुक्त हो। तो इसको सिस्टमेटिक कैसे बताया गया है कि विज्ञान की वह शाखा जिसमें डीएनए अणु, कोई भी डीएनए अणु है अथवा जीन्स में निहित प्राकृतिक कमियों का उन्मूलन तथा विशिष्ट जीन को, यहाँ से जो जीन जाएगा वो विशिष्ट जीन है ना, तथा विशिष्ट जीन को स्वेच्छा से जीन तकनीकी के द्वारा परिवर्तित या विकसित करके गुणसूत्र में प्रतिरोपित किया जाता है। मतलब इसके जो गुणसूत्र है उसमें प्रतिरोपित कर देते हैं इसको, जो वांछित जीन है उसको, ठीक है। यह टेक्निक कहलाता है आनुवंशिक अभियांत्रिकी। ये दूसरे तरीका से देखें, क्योंकि हमारे पास दो ही दो परिभाषा है, आप जिसको अच्छा लगे वो लिखेंगे कि विज्ञान की महाशाखा जिसमें डीएनए के अणु अथवा जीन्स में निहित जो प्राकृतिक कमी है उस कमी का उन्मूलन कर तथा विशिष्ट जीन को स्वेच्छा से, जो विशिष्ट जीन होते हैं जिसको हम लोग किसी अन्यत्र ले जाना है ना, तो उस विशिष्ट जीन को स्वेच्छा से जीन तकनीकी के द्वारा परिवर्तित या विकसित करके गुणसूत्रों में क्या कहता है, प्रतिरोपित किया जाता है। तो यह तकनीक आनुवंशिक अभियांत्रिकी कहलाता है। दूसरा शब्द में देखिए कि आनुवंशिक अभियांत्रिकी किसी जीव के जीनों में, आनुवंशिक अभियांत्रिकी किसी जीव है उस जीव के जीनों में इच्छित परिवर्तन की प्रक्रिया है। मतलब उसके जीन में हम लोग इच्छित परिवर्तन कर सकते हैं, यदि उसमें गुण नहीं है तो उसमें गुण ला सकते हैं, है ना, ये सब संभव है अभी, है ना। तो आनुवंशिक अभियांत्रिकी किसी जीव के जीनों में इच्छित परिवर्तन की प्रक्रिया है। इसके अंतर्गत पोषक जीन के आनुवंशिक पदार्थ, जो मुख्य पोषक जीन है, है ना, उस पोषक जीव के अनुवांशिक पदार्थ डीएनए का कृत्रिम संश्लेषण, पृथक्करण, परिवर्तन व नए जीनों का योग, अनुवांशिक पदार्थ का सुधार किसके लिए कहता है? मानव कल्याण हेतु किया जाता है, है ना। ओके, इसका तत्, इसका तात्पर्य आपको क्लियर कर देते हैं कि अनुवांशिक अभियांत्रिकी किसी जीव के जीन में, कोई भी जीव है उस जीव के जो जीन है उस जीन में इच्छित परिवर्तनों की प्रक्रिया है। मतलब उसके जीन में हम लोग इच्छित परिवर्तन कर सकते हैं, अगर गुण विकसित नहीं तो गुण विकसित कर सकते हैं ना। इसके अंतर्गत, इसके अंतर्गत क्या होता है कि जो पोषक जीन है, जो मुख्य पोषक जीन है, यहाँ पर इसके बारे में बात कर रहे थे, ये पोषक जीन है, इस पोषक जीन के अनुवांशिक पदार्थ अर्थात डीएनए का कृत्रिम संश्लेषण भी किया जा सकता है, उसको पृथक्करण भी किया जा सकता है, परिवर्तन भी किया जा सकता है तथा नए जीवों का योग भी किया जा सकता है। उसमें नए जीनों का, नए जीनों का क्या किया जाता है, योग भी किया जा सकता है और अनुवांशिक पदार्थ का सुधार भी किया जाता है। किसके अंतर्गत? अनुवांशिक अभियांत्रिकी के अंतर्गत। तो इसी को बोला गया है कि अनुवांशिक अभियांत्रिकी इस जीव के जीनों में इच्छित परिवर्तन की प्रक्रिया है। इसके अंतर्गत पोषक जीन के अनुवांशिक पदार्थ का कृत्रिम संश्लेषण, पृथक्करण, परिवर्तन व नए जीवों का योग या अनुवांशिक पदार्थ का सुधार मानव कल्याण हेतु किया जाता है। ये आपका अनुवांशिक अभियांत्रिकी, सीधी बात है किसी एक गुण को दूसरे गुण में ले जाना, सीधी बात है ना। चलिए, ये अनुवांशिक अभियांत्रिकी जेनेटिक इंजीनियरिंग हो गया, ठीक है। थोड़ा थोड़ा परिभाषा हम लोग देख लेते हैं रासायनिक अभियांत्रिकी के। इसमें क्या होता है कि कोई जीन है, उस सूक्ष्म जीव के माध्यम से किसी विशेष एंजाइम है, टीका है, इस सब का निर्माण किया जाता है, ये नॉर्मल है। तो थोड़ा सिस्टमेटिक देखते हैं कि इस प्रक्रिया में इच्छित जीव, ठीक है, इच्छित जीव जो जीव है ना, ठीक है, मान जाइए ये सूक्ष्म जीव है, ओके, अभी इसके बारे में थोड़ा चर्चा करेंगे कि इस प्रक्रिया में इच्छित जीव अर्थात अनुवांशिक अभियांत्रिकी से प्राप्त सूक्ष्म जीव, मतलब ये अनुवांशिक अभियांत्रिकी के फलस्वरूप किसी जीव है उसको हम लोग प्राप्त करते हैं किसी गुणों के लिए, है ना, कि किस ये जीव है, ये जीव है, इस जीव से अपने को गुण ले जाना है कहीं दूसरी जगह, है ना, तो इस जीव को पहले तो विकसित किया जाना पड़ता है, ये विकसित किया जाता है ना। तो देखिए अब अनुवांशिक अभियांत्रिकी के अंतर्गत कुछ सूक्ष्म जीव को क्या करेंगे हम लोग, विकसित करेंगे, तो वही विकसित किया हुआ सूक्ष्म जीव है ना। तो इस प्रक्रिया में इच्छित जीव, ठीक है, इच्छित जीव मतलब क्या है कि अनुवांशिक अभियांत्रिकी से प्राप्त सूक्ष्म जीव, अनुवांशिक अभियांत्रिकी से प्राप्त क्या है, सूक्ष्म जीव। तो इस प्रक्रिया में इच्छित जीव का संवर्धन माध्यम में, ठीक है, संवर्धन माध्यम में एवं संक्रमण मुक्त परिस्थितियों में वृद्धि करवाकर, इस संवर्धन माध्यम में, संवर्धन मतलब जहां पर जिस माध्यम में उसको रख कर वृद्धि की जाती है, मतलब जैसे कि एग्जाम्पल देता हूं कि मान लीजिए पेड़ है, पेड़ में वृद्धि करवाना है तो उसको हम लोग संवर्धन माध्यम में रखेंगे, तब वहां पर वृद्धि होती जाएगी, होती जाएगी, ठीक है। ये संवर्धन माध्यम है। क्लियर होगी बात मेरी? संवर्धन माध्यम मतलब ऐसा माध्यम है जिसमें आ, उनके मिट्टी वगैरह का यूज़ नहीं किया जाता। डायरेक्टली क्या होता है कि उसमें जितने भी पोषक पदार्थ उसको डायरेक्टली पौधे को दिया जाता है, उसको संवर्धन माध्यम कहते हैं उसको, ठीक है। तो इस प्रक्रिया में इच्छित जीव का जो जीव है ना, इच्छित जीव का संवर्धन माध्यम एवं संक्रमण मुक्त परिस्थितियों में, संवर्धन माध्यम एवं संक्रमण मुक्त परिस्थितियों में वृद्धि कराकर, मतलब संक्रमण सं, ये जो जीव है उसका संवर्धन माध्यम में क्या कराएंगे या संक्रमण मुक्त परिस्थिति में क्या कराएंगे, वृद्धि करवाएंगे, ठीक है। और वृद्धि करवाकर अत्यधिक संख्या में प्राप्त कर इस, इस जीव को हम लोग क्या करेंगे, इस जीव को क्या करेंगे, संवर्धन माध्यम में वृद्धि करवाएंगे, है ना, और संक्रमण मुक्त परिस्थितियों में वृद्धि कराएंगे और अत्यधिक संख्या में प्राप्त कर इनसे जैव प्रौद्योगिकी उत्पाद जैसे कि एंटीबॉडीज, एंजाइम, वैक्सीन आदि की प्राप्ति की जाती है, ठीक है। सीधी बात है कि सूक्ष्म जीव के द्वारा हमको वैक्सीन प्राप्त करना है। तो इस प्रक्रिया में इच्छित जीव का संवर्धन माध्यम एवं संक्रमण मुक्त परिस्थितियों में वृद्धि करवाकर अत्यधिक संख्या में प्राप्त कर इनसे जैव प्रौद्योगिकी उत्पाद जैसे एंटीबॉडीज, एंजाइम, वैक्सीन आदि की प्राप्ति की जाती है। यह आपका कहलाता है रासायनिक अभियांत्रिकी। ओके, तो रासायनिक अभियांत्रिकी और आनुवंशिक अभियांत्रिकी एकदम क्लियर हो गई होगी आपको शायद, है ना, शायद नहीं, परफेक्ट हो गई है ना। ओके, चलिए तो हम लोग आगे चलते हैं DNA पुनर्योगज तकनीक। चलिए तो DNA पुनर्योगज तकनीक है ना, पुनर्योजन तकनीक भी कहते हैं इसको, पुनर्योगज तकनीक भी कहते हैं, बहुत जगह अलग अलग नाम होता है, ठीक है। ओके, तो tools of DNA technology. Okay, अब इसके अंतर्गत टूल्स ऑफ भी पढ़ेंगे, मतलब कहा जाए जीन अभियांत्रिकी के औजार भी पढ़ेंगे, लेकिन अभी हम लोग पढ़े थे पहले DNA पुनर्योगज तकनीक का, है ना। तो ये कैसा तकनीक है, है ना, देखिए कि किसी एक जीव के ऐच्छिक डीएनए खंड को लेकर, है ना, अब ये दूसरे जीव मतलब वाहक के बारे में बात कर रहे हैं या अन्य किसी अन्यत्र किसी जीव के बारे में बात कर रहे हैं, है ना, है ना। तो देखिए ये हमारे पास एक जीव है और ये आपका दूसरा जीव है, ओके, और अब तीसरा जीव भी बना देते हैं, ओके, है ना। चलिए समझना बात को कि किसी एक जीव के इच्छित डीएनए खंड को लेकर, एक जीव के इच्छित किसको, डीएनए खंड को लेकर दूसरे जीव के डीएनए खंड के साथ, दूसरे जीव के डीएनए खंड के साथ, इसका डीएनए खंड के साथ शरीर के बाहर, इसके शरीर के बाहर अर्थात परखनली के बाहर, सीधी बात है, शरीर के बाहर मतलब परखनली के बाहर, ठीक है। अब एक होता है ये परखनली, तो इसके डीएनए, इसके डीएनए, दोनों के डीएनए को हम लोग परखनली के अंदर भी कर सकते हैं और परखनली के बाहर मतलब कहा जाए और शरीर में, तो सबसे ज़्यादा बेटर कौन रहेगा, ठीक है, परख नली के अंदर रहेगा। सो देखिए कि किसी एक जीव के ऐच्छिक डीएनए खंड को लेकर, एक जीव के किसको, ऐच्छिक डीएनए खंड को लेकर दूसरे जीव के डीएनए खंड के साथ, दूसरे जीव के डीएनए खंड के साथ शरीर के बाहर, शरीर के बाहर अर्थात परख नली के बाहर भी कह सकते हैं, ठीक है। तो किसी एक जीव के इच्छित डीएनए खंड को लेकर दूसरे जीव के डीएनए खंड के साथ शरीर के बाहर, शरीर के बाहर अथवा परख नली में, अथवा किसमें, परख नली में एक दूसरे के साथ जोड़ा जाता है। चलिए इसको एक दूसरे क्या कर देते हैं, जोड़ा जाते हैं। ऐसे डीएनए को पुनर्योगज डीएनए अथवा रिकॉम्बिनेंट्स डीएनए कहते हैं, है ना। जब इसके और इसके डीएनए को हम लोग जोड़ते हैं, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, रिकॉम्बिनेंट्स डीएनए अर्थात पुनर्योगज डीएनए कहते हैं, है ना। और इस डीएनए को अब यहाँ पर एक डीएनए बन गया, जैसे कि यहाँ पर एक्चुअली में क्या होता है कि कई बार वेक्टर का काम भी करता है, वेक्टर वाहक, ठीक है, लेकिन अभी वाहक के बारे में अभी बात नहीं कर, वाहक के बारे में बीच में बात करेंगे। तो ये क्या होता है कि इस डीएनए को किसी दूसरे इच्छित खंड में पहुंचाया जाता है, मतलब यहाँ पर जो इसका डीएनए और इसका डीएनए दोनों का डीएनए क्या होगा, अटैच हुआ, अटैच हुआ तो ये जो डीएनए बना उसका क्या नाम हो गया, डीएनए पुनर्योगज डीएनए, सॉरी पुनर्योगज डीएनए। और पुनर्योगज डीएनए अर्थात रिकॉम्बिनेंट डीएनए, और इसी डीएनए को किसी तीसरे जीव में, किसी दूसरे इच्छित जीव में पहुंचाया जाता है। तो इस तरह से नए जीव में नए प्रकार का इच्छित गुण विकसित होता है। इसमें इसका और इसका गुण है ये मिल गया, ठीक है, और यहाँ से पहुंच गया किसी तीसरे नंबर के जीव में, तो इसमें जो गुण है वो विकसित होगा कि नहीं होगा, होगा। इन दोनों का गुण, इसका गुण, जिसका ज़्यादा गुण रहेगा उसका गुण विकसित होगा इसमें। तो क्या बोला जा रहा है कि किसी एक जीव के इच्छित डीएनए खंड को, एक जीव के इच्छित डीएनए खंड को लेकर दूसरे जीव के, दूसरे जीव के, दूसरे जीव के डीएनए के साथ शरीर के बाहर अथवा शरीर के बाहर अथवा परख नली में एक दूसरे के साथ जोड़ा जाता है। ऐसे डीएनए को पुनर्योगज डीएनए, इस डीएनए का जो बनता है दोनों को जोड़ेंगे तो जो बनेगा उसको बोलेंगे पुनर्योगज डीएनए अथवा रिकॉम्बिनेंट्स डीएनए कहते हैं। इस डीएनए को किसी दूसरे इच्छित जीव में, इस जो डीएनए है उस डीएनए को किसी दूसरे इच्छित जीव में, है ना, पहुंचाया जाता है। और इस तरह से नए जीव में, यहाँ जो नया जीव बना है, ठीक, इस नए जीव में नए प्रकार के इच्छित गुण विकसित होते हैं। यह तकनीक आपका डीएनए पुनर्योगज तकनीक कहलाती है। तो इस तरह से तकनीक का नाम हो गया डीएनए पुनर्योगज तकनीक, ठीक है, क्लियर हो गई आपको जी। तो पुनर्योगज तकनीक के उपकरण के उप, उप ऊपर में लिखा हुआ है करण, है ना। तो पुनर्योगज तकनीक के जो उपकरण है अर्थात जीन अभियांत्रिकी के, है ना, औजार भी कह सकते हैं हम लोग, है ना। पुनर्योगज तकनीक के उपकरण भी बोल सकते हैं या तो जीन अभियांत्रिकी के औजार भी बोल सकते हैं, दोनों, दोनों पॉइंट क्लियर एक ही है, है ना। तो जीन अभियांत्रिकी के औजार, उपकरण, साधन, ये सब रहेगा, साधन भी कह सकते हैं। क्वेश्चन आ सकता है कि पुनर्योगज तकनीक के उपकरण, पुनर्योगज तकनीक के साधन, जीन अभियांत्रिकी के औजार, जीन अभियांत्रिकी के साधन, जीन अभियांत्रिकी के उपकरण, ये सब हो सकते हैं, ठीक है। तो इनके कौन कौन से उपकरण आते हैं उसको मैं क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। पहला उपकरण आता है आपका एंजाइम, क्या आता है? एंजाइम, ये पहला उपकरण है, ठीक है, है ना। पुनर्योगत डीएनए तकनीक हेतु मुख्य रूप से निम्नलिखित उपकरण की आवश्यकता होती है, लिख दीजिएगा। तो पहला आता है एंजाइम, विकर बोलते हैं इसको हम लोग, ठीक है। दूसरा आता है आपका वाहक। वाहक मतलब ये क्लोनिंग वाहक भी हो सकता है, आ, क्लोनिंग वाहक भी कहते हैं इसको, है ना, वेक्टर बोलेंगे इंग्लिश में, वेक्टर, वेक्टर ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है। और तीसरा आपका साधन है अर्थात औजार है निपुण पोषक। तो एक्चुअली में औजार के अंतर्गत नहीं आता है, लेकिन निपुण पोषक यह है कि कोई भी कोशिका का निपुण होना, मतलब माजे निपुण पोषक का मतलब क्या समझ रहे हो कि ये जो पोषक है हमको क्या करना है आनुवंशिक अभियांत्रिकी के अंतर्गत, इस यहाँ से कोई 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 डीएनए है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए है, उस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को अर्थात पुनर्योगत डीएनए को किसी व्यक्ति के शरीर में, सॉरी, किसी व्यक्ति, किसी जीव के कोशिका में पहुंचाता है, पहुंचाना है, तो पहुंचाना है तो इस कोशिका में ऐसे नहीं पहुंच जाता, यहाँ इस कोशिका में निपुण पोषक होना चाहिए। कहा जाए ये कोशिका है, निपुण पोषक होना चाहिए, तभी ये पहुंचेगा अंदर, है ना। मतलब ये है कि इसमें ये जो कोशिका झिल्ली होती है, ये कोशिका झिल्ली इस डीएनए को पहुंचने नहीं देती, तो यहाँ पर कुछ निपुणता विकसित करना पड़ती है। निपुणता मतलब ये यहाँ से अंदर जाने के लिए पाँच दस मिनट जितने भी है वो अपने हिसाब से कुछ द्विसंयोजी आयन है उन सब का यूज़ करके यहाँ पर निपुणता विकसित की जाती है, है ना। निपुणता का मतलब आपको क्लियर आगे और होगा, है ना। निपुणता का मतलब क्या होता है, निपुण पोषक होना चाहिए, है ना। ये सब साधन है। तो मुख्य साधन तो हमारा पास एंजाइम और वाहक है, है ना। वाहक मतलब ले जाने वाला। एंजाइम की बात करेंगे तो बहुत सारे एंजाइम देखें। तो सबसे पहला एंजाइम में हम लोग चलते हैं। तो पहला पॉइंट डालना आप, पहला नंबर का आता है एंजाइम। यहाँ पर मैं और डाल नहीं पाया हूँ, यहाँ पर डालना आप एंजाइम। तो एंजाइम को कितने भागों में बांटते हैं, तो सबसे पहला है ए। ए में आता है अपघटनी विकर अर्थात अपघटनी एंजाइम, ठीक है, जिसको बोलते हैं लाइसिंग एंजाइम। क्या बोलेंगे हम लोग इसको, लाइसिंग एंजाइम। तो लाइसिंग एंजाइम के बारे में कुछ हम लोग डिटेल्स करते हैं। वे एंजाइम जो कोशिका भित्ति को अपघटित कर डीएनए प्राप्ति हेतु होते हैं, सॉरी, वे एंजाइम जो कि कोशिका भित्ति को अपघटित कर डीएनए खंड, है ना, डीएनए खंड प्राप्ति में सहायक होते हैं, अपघटनी विकर कहलाते हैं। यहाँ पर अच्छा समझना, थोड़ा सा यहाँ पर लिख नहीं पाया उसको मैं फिर से लिख के दिखाता हूँ आपको कि वे एंजाइम, वे एंजाइम जो कोशिका भित्ति को, कोशिका भित्ति को अपघटित कर, अपघटित कर डीएनए प्राप्ति में, डीएनए प्राप्ति में, ठीक है, सहायक होते हैं, डीएनए प्राप्ति में सहायक होते हैं, लाइसिंग एंजाइम कहलाते हैं। मतलब सीधी बात है कि यही बताया मैंने कि ये, ये एक रिकॉम्बिनेंट्स डीएनए है, पुनर्योगत डीएनए है, तो इसको कहाँ से प्राप्त किया होगा, किसी कोशिका से प्राप्त किया होगा, किसी कोशिका से प्राप्त किया होगा, है ना, ठीक है। तो ये कोशिका से अपने को निकालना है, किसको निकालना है, डीएनए को निकालना है रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाने के लिए, अर्थात पुनर्योगज डीएनए बनाने के लिए। तो इसमें निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले कोशिका में जाना पड़ेगा। तो कोशिका में जाने के लिए हमको उसके कोशिका भित्ति को पहले अपघटित करना पड़ेगा, तभी वहाँ से अंदर चले जाएंगे। तो इसी कोशिका भित्ति को अपघटित करने के लिए ये अपघटनी विकार का यूज़ किया जाता है, है ना। अब वे एंजाइम जो कि कोशिका भित्ति को अपघटित कर डीएनए प्राप्ति में सहायक होते हैं, अपघटनी विकार या लाइजिंग एंजाइम कहलाते हैं। एग्जाम्पल के देखें, पहला जीवाणु कोशिका भित्ति को नष्ट करने के लिए हम लोग लाइसोजाइम का यूज करते हैं, लाइसोजाइमेज ऐसा यूज करते हैं, ठीक है। और कवक की भित्ति को नष्ट करने के लिए काइटिनेजेज, काइटिनेजेज ऐसे बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर लिखा है काइटिनेज, ओके। तो आप लोग जो लिखा है वही लिखेंगे ना, यूज किसका करते हैं उसको बता देता हूँ मैं, है ना, कि जीवाणु कोशिका भित्ति को नष्ट करने के लिए, जीवाणु कोशिका भित्ति को नष्ट करने के लिए लाइसोजाइम की आवश्यकता होती है। अर्थात लाइसोजाइम है वो जीवाणु कोश, लाइसोजाइम जो अपघटनी विकार है वह जीवाणु कोशिका को अपघटित करती है। कवक की कोशिका भित्ति को कौन करता है, काइटिनेज। और पादप कोशिका भित्ति को नष्ट करने के लिए किसका यूज किया जाता है, सेल्यूलोज का यूज किया जाता है। ये आपका पहला विकार है एंजाइम के अंतर्गत, ठीक है। चलिए दूसरा एंजाइम में चलते हैं। तो दूसरा एंजाइम है आपके पास क्लीविंग एंजाइम, ठीक है। तो ये एंजाइम है ना, ये वे एंजाइम, वे एंजाइम जो डीएनए अणु को काटने, जैसे कि अब देखिए यहाँ से लाना है अपने को कोशिका से, यहाँ कोशिका से, कोशिका से डीएनए निकाल कर लाना है, तो छोटी मोटी बात थोड़ी भैया, है ना। तो क्या करना है अपने को कि पहले काटना पड़ेगा, किसको काटना पड़ेगा, डीएनए को विच्छेदित करना पड़ेगा, विखंडित करने कर, करना पड़ेगा, तभी तो वहाँ से हम लोग ले आएंगे ना, ठीक है, पुनः अगर डीएनए बनाने के लिए। तो वे एंजाइम जो डीएनए अणु को काटने, विच्छेदित, विखंडित करने का कार्य करते हैं, क्लीविंग एंजाइम कहलाते हैं। बात समझिए, डीएनए अणु को काटना है, लाना है, विच्छेदित करना है, विखंडित करना है, तो वे एंजाइम जो डीएनए अणु को काटने, विच्छेदित, विखंडित करने का कार्य करते हैं, क्लीविंग एंजाइम कहलाते हैं, ठीक है। अब इसको हम लोग मुख्य से तीन रूप, तीन भागों में पढ़ेंगे हम लोग, है ना। तो एक का नाम है एक्सोन्यूक्लिएजेस, एक का क्या नाम है, एक्सोन्यूक्लिएजेस, ठीक है। दूसरे का नाम है एंडोन्यूक्लिएजेस, और तीसरा का नाम है आपका प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएजेस, ठीक है। ये एकदम एक्स्ट्रा है, एक्स्ट्रा मतलब कहा जाए बहुत विशेष है। इसको बोलते हैं प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस। इसी को हम लोग बोलते हैं आणविक कैंची। आपके क्वेश्चन में आ सकता है आणविक कैंची क्या है, आणविक कैंची क्या है, है ना, तब इसके बारे में बात करेंगे, है ना। चलिए तो शुरुआत करते हैं हम लोग एक्सोन्यूक्लिएजेस के, है ना। तो एक्सोन्यूक्लिएजेस क्या है इसके बारे में कुछ समझ, समझते हैं हम लोग, है ना।
एक्सोन्यूक्लिएजेस। तो ये एकल सूत्री डीएनए या द्विसूत्री डीएनए, एकल सूत्री द्विसूत्री के बारे में बात करते हैं तो मान हमारे पास जो डीएनए होता है वो द्विसूत्री होता है, आपको सबको पता है, है ना, ठीक है। ये द्विसूत्री डीएनए होता है और आरएनए है एकल सूत्री के लगभग होता है ना, एकल सूत्री होता है। तो ये आपका होगा फाइव डेज सिरा, ठीक है, और आपका थ्री डेज सिरा, ये फाइव डेज थ्री डेज सिरा, जो भी सिरा है, है ना। चलिए, तो ये एकल सूत्री डीएनए या द्विसूत्री, एकल सूत्री मतलब ये सिंगल, जब इसको हम लोग अलग अलग कर देंगे डीएनए खंड को तो एकल सूत्री भी कहलाएगा ये, है ना। तो ये एकल सूत्री डीएनए या द्विसूत्री डीएनए के अंतराल के सूत्र पर, इन दोनों के अंतराल के सूत्र पर फाइव डेज या थ्री डेज सिरों को उपार्जन करता है, है ना। कि थ्री डेज या फाइव डेज मतलब थ्री डे, सॉरी फाइव डेज से थ्री डेज, फाइव डेज से थ्री डेज मतलब क्या होता है कि जैसे कि यहाँ पर फाइव डेज से थ्री डेज है, तो यदि ये यहाँ पर कट करता है, यहाँ पर एक कट करता है ऐसे, ठीक है, तो कट करता है तो ये एकल सूत्री डीएनए इसको भी कट कर सकता है, और द्विसूत्री डीएनए, द्विसूत्री डीएनए के अंतराल के सूत्र पर जो एकल सूत्री डीएनए और द्विसूत्री डीएनए है, इसको द्विसूत्री बोलेंगे जब दोनों रहेगा तब, ठीक है। द्विसूत्री डीएनए के अंतराल के सूत्र पर, ये जो अंतराल है उसके सूत्र पर, ठीक है, फाइव डेज से थ्री डेज सिरों का पाचन करता है, ठीक है, फाइव डेज से थ्री डेज सिरों का पाचन करता है। मतलब इसका अर्थ ये होता है कि ये यदि फाइव डेज को काटता है तो ये कट जाएगा किसके रूप में, फाइव डेज थ्री डेज के रूप में, है ना। ये यहाँ पर थ्री एक्स्ट्रा और आ जाएगा, थ्री। अब ये बच्चा खंड, तो बच्चा खंड आपका क्या बन जाएगा, ये फाइव डेज थ्री डेज अलग निकाल दिया मैंने ना। आप ये मत समझना कि यहाँ से थ्री लिया है मैंने, यहाँ से कोई थ्री नहीं ली है मैंने, यहाँ पर फाइव डेज था, थ्री डेज था। अब इसको बीच को काटते हैं तो ये वाला डेज बन जाता है वो फाइव डेज, और ये वाला डेज बन जाता है आपका थ्री डेज। तो ये पूरा नया बन जाता है। नया कैसे बन जाता है कि फाइव डेज थ्री डेज ये बन गया। अब यहाँ पर क्या बचा, फाइव डेज और थ्री डेज, यहाँ से फाइव डेज थ्री यहाँ बन गया, और ये आपका बचा हुआ है थ्री डेज फाइव डेज, ठीक है। ऐसा, ऐसा नहीं है कि ये केवल सिंगल को काट सकता है, ये दो डबल को भी काट सकता है, ठीक है, द्विसूत्री डीएनए को भी काट सकता है, ठीक है, लेकिन उदाहरण मैंने सिंगल पर दी है, ओके। चलिए, तो ये न्यूक्लियो एक्सोन्यूक्लिएजेस है, क्लियर हो गया, ये एक्सोन्यूक्लिएजेस। आगे आता है एंडोन्यूक्लिएजेस। एंडोन्यूक्लिएजेस, अब ये एंडो क्या है, देखिए कि ये एंजाइम, ये एंजाइम डीएनए सूत्र के अंतिम सिरों के अतिरिक्त कहीं पर भी क्रिया करके उन्हें विखंडित करने का कार्य करता है। मतलब भैया अपने को जो एक्सोन्यूक्लियस है जो कि फाइव डेज सिरे पर काट रहा था उस सिरे को नहीं काट रहे हैं। मतलब देखिए हमारे पास ये है, है ना, ये अपने पास है फाइव डेज और ये थ्री डेज, ये थ्री डेज और ये फाइव डेज। तो ये थ्री डेज फाइव डेज को नहीं काटेगा, वो बीच से काटेगा, ऐसे बीच से काटेगा। देखो तो बीच से काटेगा तो ये वाला जो भाग है, ये वाला जो भाग, ये वाला भाग है, वो बचा है फाइव डेज। ओके, अब इसी बीच से निकाल लिया है, इसको निकाल लिया है, तो निकाल लिया तो इसको यहाँ पर ऐसे निकाल देते हैं। अब यहाँ पर ऐसे बना देते हैं, ठीक है। यहाँ पर अब नीचे वाला को रहने दो, नीचे वाला को पूरा रहने दो, थ्री डेज और फाइव डेज, है ना। और ये कौन सा वाला था, थ्री डेज था। तो यहाँ से बस जो बीच से निकला उसको फिर अलग से हम लोग नाम दे सकते हैं, हम लोग फिर नाम दे सकते हैं, क्या नाम दे सकते हैं, फाइव डेज थ्री डेज, ये, ठीक है। तो क्या हो रहा है कि ये एंजाइम डीएनए सूत्र के अंतिम सिरे के अतिरिक्त, ये अंतिम सिरे को छोड़कर, है ना, अंतिम सिरे के अतिरिक्त कहीं पर भी क्रिया करके उसे विखंडित करने का कार्य करता है। इसमें थोड़ा सा उसको जानकारी लिख लेना, है ना, कि इनकी क्रिया द्विसूत्री डीएनए के एक सूत्र पर ही सीमित होती है। इसकी क्रिया द्विसूत्री डीएनए के एक सूत्र पर ही सीमित होती है, है ना। मतलब ये ऊपर सूत्र, एकल सूत्र, ये द्विसूत्री डीएनए के एकल सूत्र पर ही ये सीमित है, इसका जो कार्य है डबल द्विसूत्र के ऊपर इसका कार्य सीमित नहीं है, ठीक, एंडोन्यूक्लियस, ठीक है। अब मेन आता है आपका प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियसेस क्या है, ऐसा क्वेश्चन आता है, यह प्रतिबंधन एंजाइम क्या है, इसी को थोड़ा समझना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना, ये बहुत बार आ चुका है प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियसेस, है ना। तो इसके द्वारा नाभिकीय अम्ल अर्थात डीएनए, नाभिकीय अम्ल कौन है अपना, डीएनए है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। तो इसके द्वारा नाभिकीय अम्ल किसी स्थान विशेष पर काटे जाते हैं। आजकल विशेष स्थान ना बोलकर स्थान विशेष बोला जाता है, याद रखिएगा, है ना, कि इसके द्वारा नाभिकीय अम्ल किसी स्थान विशेष पर काटे जाते हैं, अतः इसे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज कहा जाता है, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, ठीक है, कहा जाता है। क्यों? क्योंकि केवल विशेष स्थान पर काटते हैं ये, है ना, मतलब ये भी काटने का कार्य करता है, वो दोनों जने ऊपर ने जो बताया वो भी काटने का कार्य करता है, लेकिन ये क्या होता है कि इसके द्वारा नाभिकीय अम्ल किसी विशेष स्थान पर काटे जाते हैं, अतः इसे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस कहा जाता है। इन स्थलों को, जिन स्थलों को यहाँ काटता है, यहाँ पर ऐसे कुछ लिखना कि इन स्थलों की जगह क्या लिखना आप लोग, जिन स्थलों को यह काटता है, ठीक है, जिन स्थलों पर यह क्रिया करता है उस स्थल को, इन स्थलों को डायरेक्टली लिख दिया गया है ना, तो जिन स्थल पर यह कार्य करता है उन स्थलों को रेस्ट्रिक्शन स्थल कहते हैं, या जिस स्थल या जिस विशेष स्थान पर, ठीक है, यह क्रिया करता है उस स्थान को रेस्ट्रिक्शन स्थान कहते हैं।
ये डीएनए के पैलिंड्रोमिक खंड को ही फाइव डैश से थ्री डैश दिशा में काटते हैं। अब बताइए ये पैलिंड्रोमिक खंड क्या है? तो पैलिंड्रोमिक खंड का मतलब आपको समझा देता हूँ कि जैसे कि है ना, हम लोग किसी चीज़ को, जैसे कि ये नवीन, ठीक है, नवीन को हम लोग पढ़ते हैं तो ना शुरू में आता है वी, उसके बाद फिर ना आता है, ठीक है, है ना। नमन पढ़ते हैं तो ना म न, ना फिर आता है फिर ना आता है, मतलब इसको बोलते हैं पैलिंड्रोमिक खंड, कसक, न, कणक वगैरह वगैरह, है ना। तो ये केवल पैलिंड्रोमिक खंड को काटते हैं। जैसे कि पैलिंड्रोमिक खंड के बारे में थोड़ा उदाहरण देता हूँ। मान लीजिए हमारे पास एडेनिन है, ग्वानिन है, साइटोसिन है, ठीक है। अब एक और है हमारे पास एडेनिन, ग्वानिन, एडेनिन। अब बताइए इसमें पैलिंड्रोमिक खंड कौन सा है? ये वाला है पैलिंड्रोमिक खंड, शुरुआत और अंतिम दोनों सेम होना चाहिए, ठीक है। अरे पैलिंड्रोमिक खंड नहीं है, मतलब डीएनए के, अब तो एक, एक बात तो क्लियर होगी, हो, हो गई होगी आपको कि डीएनए में ये, ये क्या, क्या लिखा हूँ मैं, ये सब डीएनए का जो नाभिकीय अम्ल है ना, ठीक है, सॉरी नाइट्रोजनी क्षारक, नाभिकीय अम्ल नहीं, नाइट्रोजनी क्षारक, ये नाइट्रोजनी क्षारक है, ठीक है, एडेनिन, ग्वानिन, थायमिन वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ये सब इसी खंड को काटता है। कौन काटता है? ये रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस। तो कौन सा खंड को काटेगा? ये पैलिंड्रोमिक खंड को ही काटेगा। क्लियर रही बात मेरी? चलिए, तो ये तो क्लियर हो गया पैलिंड्रोम का। अब इसको आण्विक कैंची क्यों कहते हैं? प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियेज को आण्विक कैंची क्यों कहते हैं, है ना। चलिए, कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज पहचान क्रम से चिपक कर, मान लीजिए ये आपका पैलिंड्रोमिक खंड है, इससे चिपक जाता है, चिपक जाता है। तो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस पहचान क्रम से चिपक कर दोनों सूत्र के जो शर्करा फास्फेट, देखिए आप जानते हैं कि डीएनए के जो खंड होते हैं उसमें एडेनिन ग्वानिन जुड़ा होता है बहुत सारे बॉन्ड के माध्यम से, है ना, बहुत सारे बॉन्ड के माध्यम से। इसमें फास्फोरस बॉन्ड होता है, फास्फोडाइस्टर बॉन्ड होता है, है ना। तो यहाँ पर जो शुगर होती है, जो शर्करा है, फास्फेट है, ये ये बॉन्डिंग के माध्यम से जुड़ा होता है डीएनए में। तो डीएनए का जो स्ट्रक्चर है वो पिछले अध्याय पिछले अध्याय में नहीं, आपका पाँच और छः अध्याय में आपको मिलेगा। उस पाँच अध्याय छः अध्याय का जो वीडियो है वो प्ले लिस्ट में मिल जाएगा आपको, ठीक है। ओके, वहाँ पर आपको दिया जाएगा, बहुत सारे बॉन्ड के बारे में बताया जाएगा, है ना। तो सबसे पहले बात है कि किसी भी डीएनए खंड को काटने के लिए उसको बॉन्ड को पहले काटना पड़ता है। तो ये क्या करता है, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस क्या करता है कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस पहचान क्रम में से चिपक कर, जो पहचान क्रम मतलब जो पैलिंड्रोमिक खंड दिखेगा उससे चिपक जाएगा, और चिपक कर दोनों सूत्रों के जो शर्करा फास्फेट है, जो शर्करा है, ठीक है, शुगर है ना, शर्करा फास्फेट के जो शर्करा फास्फेट के जो बॉन्ड है ना, उस बॉन्ड को बैक लोन द्वारा काटता है। बैक लोन मतलब लगातार ऐसे फटाफट काटते जाएंगे, ठीक है, बैक लोन द्वारा काटता है। अतः इसे आणविक कैंची भी कहते हैं।
ठीक है, बैकलोन मतलब ये ये आते हैं अणु है अपने पास, अणु, ठीक है, अणु परमाणु, ये पूरा अपने पास जो बॉन्डिंग है उस बॉन्ड को काट रहा है, इसीलिए इसको आणविक कैंची कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ यह पहचान क्रम से चिपक कर दोनों सूत्रों के शर्करा फास्फेट बैकलोन द्वारा काटता है, अतः इसे आणविक कैंची कहते हैं, है ना। ये दो प्रकार से डीएनए खंड को काटता है। चलिए अब कैसे दो प्रकार से काटता है आगे देखते हैं। दो प्रकार से काटता है तो पहला पॉइंट आता है आपका ब्लंट कटिंग, ब्लंट कटिंग, है ना। तो एंडोन्यूक्लियेजेस का समूह, जो हम लोग एंडोन्यूक्लियस पढ़ रहे हैं ना, ठीक है, प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो अच्छा एक चीज़ और क्लियर कर लेते हैं कि जो एंडोन्यूक्लियेजेस है वो केवल एक सूत्र पर सीमित है, ऐसे बोलते हैं हम लोग, बोल देते हैं हम लोग, ठीक है, बी वाले में। लेकिन ये प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियेजेस है, ये एंडोन्यूक्लियेजेस बस नहीं है, प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियेजेस है, ठीक है। तो एंडोन्यूक्लियेजेस का समूह जो दोनों सूत्रों को एक ही जगह से काटता है, दोनों सूत्र, जैसे एक सूत्र लिख देता हूँ मैं, फाइव डी से शुरू करते हैं हम लोग, ये साइटोसिन साइटोसिन ग्वानिन, है ना, और ग्वानिन वगैरह जो भी है, ठीक है। यहाँ पर थ्री डेज है ये सिरा ये, ठीक है, और इसको हम लोग जोड़ते हैं तो साइटोसिन ग्वानिन का जोड़ता है guanine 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 cytosine cytosine, इसको हम लोग कौन सा डेज मानेंगे, थ्री डेज मानेंगे, इसको फाइव डेज मानेंगे। तो क्या होता है कि एंडोन्यूक्लियस का वह समूह, ये ये डीएनए खंड, इस डीएनए खंड को क्या करेगा, काटने का कार्य करेगा, प्रतिबंधन एंजाइम है या प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस काटने का कार्य। तो कैसे काटेगा, एंडोन्यूक्लियस का वह समूह जो कि दोनों सूत्रों को एक ही जगह से काटते हैं। ये दो सूत्र है अपने पास, दो सूत्र है, उस दो सूत्र को जैसे कि यहाँ से इसको काट रहा है तो यहाँ से इसको काटेगा, एकदम मेन एक ही जगह से, है ना। तो एंडोन्यूक्लियस का वह समूह जो कि दोनों सूत्रों को एक ही जगह से काटता है, फलस्वरूप एकल श्रृंखला वाले टुकड़े छोर नहीं बचते हैं। एकल श्रृंखला वाले, मान जाए ये ये वाला इसको सी को काटता और ये वाला यहाँ को काटता, तो यहाँ पर सी एकल एकल छोर बच जाता, ठीक है। लेकिन होता क्या है कि यहाँ केवल ये एक दो तीन तीसरा नंबर का सी को काट रहा है, तो ये एक दो तीन तीसरा नंबर को, मतलब इस खंड को पूरा कंप्लीटली काट रहा है, और ये डबल छोर हो गया, सिंगल छोर बचता ही नहीं अपने पास, ठीक है। तो एंडोन्यूक्लियस का वह समूह जो कि दोनों सूत्रों को एक ही जगह से काटता है, एक ही जगह से काटता है, है ना, फलस्वरूप एकल श्रृंखला वाले टुकड़े छोर नहीं बचते हैं। ये बिना एकल श्रृंखला वाले क्रमों के छोर को कुंद छोर कहते हैं, है ना। अब देखिए टुकड़े तो नहीं बचते हैं, एकल श्रृंखला टुकड़े बचे हैं, और ये बिना एकल श्रृंखला वाले क्रम को छोर को बिना एकल, मतलब एकल श्रृंखला है ही नहीं इसमें, तो ये बिना एकल श्रृंखला वाले क्रमों को, क्रमों के छोर को कुंद छोर कहते हैं। कौन सा छोर कहते हैं हम लोग? कुंद छोर, जो एकल श्रृंखला वाले क्रमों के छोर, मतलब सॉरी बिना एकल श्रृंखला वाले क्रमों के छोर, इसमें एकल श्रृंखला नहीं है। अभी एकल श्रृंखला के बारे में बताऊंगा, जैसे कि यहाँ पर ये एक श्रृंखला, ये दो श्रृंखला, दो श्रृंखला एक साथ हो गया, ठीक है। इधर इसको हम लोग कर लेंगे कुंद छोर, क्या बोलेंगे? कुंद छोर, एकल श्रृंखला। एकल श्रृंखला का मतलब समझना है आपको कि मान लो जाए ये सी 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 इसी चीज़ को समझा रहा हूँ, सी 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 जी जी, इसको सी सॉरी जी जी और जी, और आजकल ना पार्ले जी को भी सम्मान से जी बोला जाता है, ठीक है, हाँ चलो ओके। तो ये सी सी, तो क्या होता है कि यदि हम लोग यहाँ से काट देते हैं, ठीक है ना जी, और इसको यहाँ से काट देते हैं, है ना, तो अब देखिए कि मेरे पास क्या बचता है, यहाँ से काट देते हैं, इसको अलग खंड को काट देते हैं, ठीक है, तो ये बचता है अपने पास सी, बचता है सी, और यहाँ पर क्या बचता है जी जी और जी और सी, ये छोटा सा ये सी सी कट गया, इधर से इधर सी कट गया, तो भाई हम लोग को यहाँ एकल छोर प्राप्त हो गया ना, एकल छोर प्राप्त हो गया, इसको एकल छोर प्राप्त हो गया, लेकिन इसमें ना कोई एकल छोर नहीं है। यहाँ पर ये बिना एकल श्रृंखला वाले क्रमों के छोर को कुंद छोर कहते हैं, जो एकल श्रृंखला वाले नहीं इसको कुंद छोर कह देते हैं, ठीक है। यहाँ पर एकल श्रृंखला बच गया, तो ये एकल श्रृंखला बचता है, उसी को हम लोग आगे समझेंगे, ठीक है, कैसे एकल श्रृंखला बचता है ऐसे करके, ओके। चलिए, तो ये ब्लंट कटिंग क्लियर हो गया, ठीक है। एंडोन्यूक्लियस का वह समूह जो कि जो कि जो दोनों सूत्रों को एक ही जगह से काटता है, ये याद रखिएगा, एक ही जगह से काटेगा, ठीक है। अब देखिए हमारे पास स्टेग्रेड कटिंग, स्टेग्रेड कटिंग क्या है समझना। चलिए स्टेग्रेड कटिंग, तो एंडोन्यूक्लियस की समूह जो छोटे एक छोर को उत्पन्न करते हैं, छोटे एक छोर को उत्पन्न करते हैं, मतलब सीधी बात यह है कि छोटे एक श्रृंखला छोरों को, छोटे एक श्रृंखला लिख देना यहाँ पर, एक श्रृंखला छोरों को उत्पन्न करता है, है ना। मतलब यही अलग अभी बताया मैंने, जैसे कि हमारे पास ये जी जी ए टी सी सी, ये है एक क्रम जिसमें हम लोग C C T A G G, ये याद रखना कि इसके कौन किससे जुड़ता है, साइटोसिन ग्वानिन से जुड़ता है, थायमिन एडेनिन से जुड़ता है, ठीक है। तो ये खंड हो गया अपने पास, है ना। अब इसको काटना है तो भाई यहाँ से काट दो, अगर सेम सेम जगह से काटोगे तो वो ब्लंट कटिंग हो जाएगा, लेकिन एक को यहाँ से काट दिए, एक को यहाँ से काट दिए, तब यहाँ पर जी बस बचता है। यहाँ पर देखो ये जी बस बचता है और ये खाली हो जाता है। अब इधर देखें, नीचे देखें तो C C T C C T A G A G बचता है और ये जी खाली हो जाता है, ये, ये गायब हो जाता है। मतलब अपने को एकल छोर प्राप्त हो गया, एकल छोर प्राप्त हो गया मतलब स्टेग्रेड कटिंग है, है ना। तो एंडोन्यूक्लियस की वह समूह जो कि छोटे एकल श्रृंखला छोरों को उत्पन्न करता है, यह प्रतिपूरक क्रमों को रखने वाले अन्य डीएनए खंडों के साथ श्रृंखला छोरों को जोड़ने की क्षमता रखता है। मतलब श्रृंखला छोरों को जोड़ने की क्षमता रखता है, मतलब ये खुद खाली हो गया है, तो अगर कहीं से श्रृंखला आती है, डीएनए खंड के एक श्रृंखला दूसरे एक श्रृंखला छोरों को जोड़ने की क्षमता रखती है, मतलब ये खुद एक डीएनए की श्रृंखला है। इस डीएनए की श्रृंखला के द्वारा कहीं अन्यत्र से आने हुए आए हुए या अन्य डीएनए खंड के एक श्रृंखला छोरों को जोड़ने की क्षमता रखता है।
यह प्रतिपूरक क्रमों को रखने वाले, है ना, जैसे कि जी है, ओके, हमारे पास इसको अच्छा समझना है, ये जी है मान जाए, जी का प्रतिपूरक कौन है, साइटोसिन सी। तो क्या बोला है कि यह प्रतिपूरक क्रमों को रखने वाले अन्य डीएनए, मान लीजिए सी, ये जी है हमारे पास और जी को हमने को सी चाहिए, तो कोई ऐसे खंड जो कि सी को रखा हुआ है कोई भी कहीं से, क्योंकि न्यूक्लिक, न्यूक्लिक एसिड हमारे शरीर में है ना, तो कोई भी खंड है जो कि सी को रखा हुआ है तो उसको ये अपने में जोड़ने की क्षमता रखता है। मतलब सीधी बात यह है कि यह प्रतिपूरक क्रमों को रखने वाले अन्य डीएनए खंड को एकल श्रृंखला छोरों को जोड़ने की क्षमता रखता है। मतलब जो एकल श्रृंखला यहाँ पर आएगा, ये खुद एकल श्रृंखला हो गया ना, अब ये खुद एकल श्रृंखला हो गया, ये एकल श्रृंखला हो गया, और एकल श्रृंखला में कोई अन्य श्रृंखला अगर आता है तो उसको जोड़ने की क्षमता ये रखता है, ठीक। ये स्टेग्रेड, स्टेग्रेड कटिंग कहलाता है। तो इस तरह से आपका जो एंजाइम है, ठीक है, उस एंजाइम में तीन एंजाइम क्लियर होंगे आपका। अपघटनी विकर क्लियर हो गया, इसको क्लियर कर देता हूं मैं, अपघटनी विकर क्लियर हो गया, ठीक है, अपघटनी, अपघटनी विकर क्लियर हो गया। दूसरा आपका क्लीविंग एंजाइम क्लियर हो गया, और क्लीविंग एंजाइम के अंतर्गत हम लोग तीन पढ़े थे, एक्सो एंडो प्रतिबंधन, ठीक है। तो ये, ये दो एंजाइम क्लियर हो गया, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं तीसरे नंबर के एंजाइम में। तीसरे नंबर का जो आपका एंजाइम है, ये तो क्लियर हो गया, पहला आपका हो गया अपघटनी, अपघटनी विकर, जिसको अपघटनी विकर बोलेंगे, अपघटनी एंजाइम बोलेंगे। दूसरा क्या हो गया, क्लीविंग एंजाइम। अभी जितने भी पढ़ रहे थे वो क्लीविंग एंजाइम के अंतर्गत था, ठीक है। अब ये तीसरा नंबर में आता है आपका संश्लेषक एंजाइम, है ना। तो डीएनए के संश्लेषण के अंतर्गत आने वाले, डीएनए के जो संश्लेषण किया जाता है, है ना, तो डीएनए का संश्लेषण मतलब नए डीएनए का जो निर्माण है, ओके। तो डीएनए के संश्लेषण के अंतर्गत आने वाले सभी एंजाइम संश्लेषक एंजाइम कहलाते हैं, जैसे कि DNA polymerase, okay, DNA ligases. ये एंजाइम, ये जो एंजाइम है वह डीएनए खंडों के मध्य उपस्थित रिक्त स्थानों को जोड़कर पूर्ण करने का कार्य करता है। ये डीएनए लाइगेज खुद एक उदाहरण है, खुद एक उदाहरण है, ठीक है। ये एंजाइम डीएनए खंड के मध्य उपस्थित रिक्त स्थानों को जोड़कर पूर्ण करने का कार्य करता है, ठीक है। ये, ये हो गया आपका चौथा। और पांचवा में आपका आता है, एल्कलाइन फॉस्फेटेज, है ना। तो ये वलयाकार डीएनए के, ये जो वलयाकार है उस वलयाकार डीएनए के रैखिक रूप से फाइव डेज सिरे से फास्फेट समूह को अलग कर इसका पुनः वलीकरण को रोकता है। अब पुनः वलीकरण मतलब ये मान लो जाए हमारे पास ये, ये फास्फेट अणु है, कौन सा अणु है, फास्फेट अणु, ये बॉन्ड के माध्यम से जुड़ा हुआ है। यदि कोई एंडोन्यूक्लियस है इसको काटता है, अब मान जाइए ये कुंडलित है, ठीक है, डीएनए खंड तो ऐसे कुंडलित होता है, आप जानते ही है ना। कुंडलित को पहले हम लोग सीधा करेंगे, अकुंडलित करेंगे। अब इसके बीच जो बॉन्ड है उस बॉन्ड को काटेंगे, तो काटेंगे तो ये जो सीधा होने के बाद फिर अपने कुंडलित होने की स्थिति में आने की कोशिश करेगा। मतलब ये वलयाकार डीएनए के रैखिक रूप से, वलय होता है ना, वलयाकार डीएनए के रैखिक रूप से फाइव डे सिरे से, कौन से सिरे से, फाइव डे सिरे से फास्फेट समूह को अलग कर, है ना, फास्फेट समूह, इसमें जो समूह है फास्फेट समूह उसको क्या करता है, अलग कर देता है, और अलग करने के फलस्वरूप उसको फिर से मत वलित होए, वलित हो, समझ थोड़ा छत्तीसगढ़ी आ जाती है, तो फिर से वो वलित ना हो, इसको रोकने का कार्य करता है एल के, एल के लाइन फास्फेटेज। तो ये वलयाकार डीएनए के रैखिक रूप से फाइव डे सिरे से फास्फेट समूह को अलग कर इसका पुनः वलीकरण को रोकता है, वलय के रूप में फिर मत बन जाए वो भैया, इसके लिए उसको रोका जाता है। किसके द्वारा, एल्केलाइड फास्फेटेज के द्वारा। ठीक है, तो इस तरह से आपका एंजाइम पार्ट क्लियर हुआ। चलिए तो देख लीजिए, हम लोग जो एंजाइम पढ़ रहे थे यहाँ से, ठीक है, पुनर्योगत तकनीक के, ठीक है, औजार में पहला औजार पढ़ रहे थे हम लोग, यहाँ से यही तक आपका ये एंजाइम क्लियर हो जाता है, है ना। तो कितने कितने एंजाइम पढ़े ये तो क्लियर हो गया। अब घटनीय एंजाइम पढ़े हैं, दूसरा नंबर में आपका क्लीविंग एंजाइम, तीसरा नंबर में प्रतिबंधन, सॉरी तीसरा नंबर में आपका संश्लेषण एंजाइम, और चौथा नंबर में डीएनए लाइगेज, पांचवा में आपका एल्केलाइन फास्फेटेज। ये सब एंजाइम के अंतर्गत क्लियर हो गई है ना। अब हम लोग जीन पुनर्योगत तकनीक के उसके औजार का दूसरा औजार पढ़ते हैं हम लोग, वाहक, वेक्टर। ठीक है, चलिए क्लोनिंग वाहक वेक्टर ले जाने वाला वेक्टर है ना। तो प्रत्येक कोशिका में बाह्य अनुवांशिक पदार्थों को नष्ट करने की प्रवृत्ति पाई जाती है। मतलब मैं बता रहा हूँ आपको, अब मैं ही बताऊंगा और कौन बताएगा, है ना। ये हमारे पास एक जीव है, यहाँ से हम लोग निकालें डीएनए, यहाँ पर वेक्टर का डीएनए या कोई अन्य जीव का डीएनए है, दोनों को मिलाएं तब यहाँ पर बना है पुनर्योगज डीएनए, पुनर्योगज डीएनए। अब इस पुनर्योगज डीएनए को कहाँ ले जाना है भाई, ये एक जीव है, ये दूसरा जीव है। अभी वेक्टर के बारे में छोड़ो, है ना, वेक्टर के साथ भी बनता है लेकिन वेक्टर के साथ हम अभी नहीं बनाते हैं। तो ये वे-, ये जीव है, ये जीव है, ये दोनों जीव का जो डीएनए है उसको खंड को निकाले तो यहाँ पर बना पुनर्योगज डीएनए। अब इसको ले जाना है इस जीव के कोशिका में, है ना। तो इसको ले जाते हैं तो डायरेक्टली फट से इसके अंदर थोड़ी डाल देंगे, ये डीएनए जाएगा तो इस कोशिका में ऐसा गुण होता है कि ये इसको क्या कर देगा, नष्ट कर देगा। तो यही बोला जा रहा है कि प्रत्येक कोशिका में, ये जो कोशिका है, प्रत्येक कोशिका में बाह्य आनुवंशिक पदार्थों को नष्ट करने की प्रवृत्ति पाई जाती है। ठीक है, अतः किसी भी जीव, जीन अथवा डीएनए के टुकड़े को सीधे किसी कोशिका के अंदर प्रविष्ट नहीं कराया जा सकता। सीधे ये पुनर्योगत डीएनए बनाया है ना, ये डीएनए को डायरेक्टली हम लोग प्रवेश नहीं करा सकते हैं, बल्कि पहले इसे किसी वाहक पर जोड़ा जाता है। तो इस ये जो पुनर्योगज डीएनए है या कोई भी डीएनए है, है ना, इस डीएनए को ले जाना है तो सबसे पहले हमको वाहक के साथ जोड़ना है।
ठीक है, या नॉर्मल डीएनए को भी ले जाना है तब भी इस वाहक के साथ जोड़ना है। तो वाहक पर जोड़ा जाता है, तत्पश्चात इसे कोशिका में प्रवेश कराया जाता है। वाहक इसके साथ जाता है, इसके अंदर प्रवेश करवाता है, है ना। अतः डीएनए खंड या जीन्स को वहन करके उसे दूसरे जीव में स्थानांतरण करने वाले कारक वाहक कहलाते हैं। डीएनए खंड, ये डीएनए खंड है। अब ये नहीं बोल रहा हूँ कि पुनर्योगी डीएनए ही है, कोई भी डीएनए खंड है। डीएनए खंड, इस डीएनए खंड या जीन्स को वहन करके, वहन करके मतलब बाहर इसके ऊपर, मतलब इसके ऊपर केंद्रित होता है, है ना, इस वाहक के ऊपर केंद्रित होता है ये डीएनए। तो डीएनए खंड व जीन को वहन करके उसे दूसरे जीव में स्थानांतरित करने वाले कारक वाहक कहलाते हैं, वेक्टर कहलाते हैं, ठीक है। यदि देखिए अब वाहक, वाहक बहुत से प्रकार के हैं, जिसमें से आ, कुछ वाहक के बारे में बताऊं, जैसे कि प्लाज्मिड, प्लाज्मिड, ठीक है, आपका कास्मिड वगैरह, कास्मिड, प्लाज्मिड, कास्मिड, ये बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है। और अपने पास कृत्रिम गुणसूत्र भी हो सकते हैं, कृत्रिम गुणसूत्र भी वाहक का कार्य कर सकते हैं। तो ये है, तो क्लोनिंग वाहक के अंतर्गत बहुत सारी क्रियाएं आती हैं, है ना, उसको आप बुक से निकाल लीजिएगा। प्लाज्मिड के बारे में कुछ चर्चा बुक से भी कर लेंगे, है ना। ओके, चलिए, तो ये क्लोनिंग वाहक क्लियर हो गया। अब ये दूसरा क्लियर हो गया, किसका दूसरा, कि हम लोग जो आनुवंशिक अभियांत्रिकी उसको औजार पढ़ रहे थे उसका दूसरा क्लियर हो गया, ठीक है। अब यहाँ से तो क्लियर कंप्लीट हो गया, लेकिन कुछ निपुण पोषक के बारे में भी पढ़ना जरूरी है। चलिए, तो आनुवंशिक अभियांत्रिकी औजार के अंतर्गत इसको और पढ़ना जरूरी है, है ना। क्यों जरूरी, देखिए कि कोशिका के बाहर से जीन व प्लाज्मिड को ग्रहण करने की योग्यता निपुणता कहलाती है। मतलब ये कोशिका है, इस कोशिका में बाहर से हम लोग जो डीएनए लाएंगे, जिसको वाहक पकड़ के आएगा, उसको ग्रहण करने की योग्यता ही क्या कहलाता है, निपुणता कहलाती है, कि ये निपुण पोषक है कि नहीं, है ना। तो कोशिका के बाहर से, इस कोशिका के बाहर से जीन या प्लाज्मिड को, इस कोशिका के बारे में बात करें ना, तो कोशिका के बाहर से जीन व प्लाज्मिड को ग्रहण करने की योग्यता, प्लाज्मिड मतलब क्या समझ रहे हो, वाहक, वाहक डीएनए खंड को लाएगा ना, मतलब प्लाज्मिड पकड़ के आएगा ना, ठीक है, किसको पकड़ के आएगा, डीएनए को या तो जीन को, ठीक है, वही छे जीन, ओके। तो कोशिका के वाह, कोशिका के बाहर से जीन या प्लाज्मिड को ग्रहण करने की योग्यता निपुणता कहलाती है, ओके। डीएनए जल स्नेही बृहद अणु होता है, जैसे हम लोग क्लियर कर लेते हैं, डीएनए जल स्नेही बृहद अणु होते हैं, अतः यह कोशिका झिल्ली से होकर अंदर नहीं जा पाता। ये कोशिका झिल्ली है, इस कोशिका झिल्ली से अंदर नहीं जा पाता है, किंतु निपुणता अल्प समय के लिए विकसित किया जा सकता है। अब देखिए यहाँ पर निपुणता अगर नहीं है तो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, विकसित कर सकते हैं। अल्प समय के लिए क्या कर सकते हैं, विकसित कर सकते हैं। कैसे विकसित कर, देखिए कि पोषक कोशिका को द्विसर्जित धनायन जैसे कैल्शियम ठीक है, अपने पास कैल्शियम द्विसंयोजी, ठीक है, तो पोषक कोशिका को, ये जो पोषक कोशिका है, पोषक कोशिका को द्विसंयोजी धनायन जैसे कैल्शियम की विशिष्ट सांद्रता से अभिकृत कर इसकी निपुणता में वृद्धि की जा सकती है। मतलब कैल्शियम से हम लोग क्या करेंगे, इसको विशिष्ट सांद्रता से अभिकृत करवाएंगे तो कुछ समय के लिए इसमें निपुणता विकसित की जा सकती है, ताकि, ताकि ये जो डीएनए खंड है, वाहक है, प्लाज्मिड्स को अंदर ले जाया जा सके। अर्थात, अ, डीएनए, अ, पुनर्योगज तकनीक के अंतर्गत निपुण पोषक का होना भी जरूरी है, ये निपुण होना चाहिए। अगर नहीं है तो भी करा सकते हैं, नहीं बात है कि कराने के लिए दिक्कत होगी, लेकिन अगर निपुण पोषक है तो कोई बड़ी बात नहीं है। ओके, तो इस तरह से डीएनए पुनर्योगज तकनीक के सब क्या है, औजार हैं, है ना। आगे हम लोग जो पॉइंट पढ़ेंगे वो डीएनए पुनर्योगज तकनीक के जो प्रक्रियाएं हैं उसको पढ़ेंगे, आगे प्रक्रियाएं पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर कर लीजिए आप लोग। Okay, God bless to all.